Hello students, today we will start the chapter of history, that is monuments. Monuments का मीनिंग क्या होता है? मोन्यूमेंट का मतलब होता है हिस्ट्री, हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स। मतलब क्या है, हिस्टोरिकल टाइम्स में कैसे कैसे बिल्डिंग्स हुआ करती थी, ठीक है। हिस्टोरिकल बिल्डिंग को हम मोन्यूमेंट्स कहते हैं। मोन्यूमेंट्स क्या है, ग्रेट सोर्स होता है इंफॉर्मेशन जो कल्चर के बारे में बताता है, सोशल लाइफ और रिलीजियस प्रैक्टिसेस उस टाइम की बताता है, ठीक है, किसी भी पीरियड की। लार्ज नंबर ऑफ मोन्यूमेंट्स जब बनाए जाते, जब बने थे मेडिवल पीरियड के दौरान, तो that is why we have plenty of information about that period. तो क्या है, हमें इंफॉर्मेशन उस पीरियड के बारे में होनी चाहिए, उसके बारे में बताता है ये। Kings builds fort and palaces, तो जो उस टाइम किंग्स थे वो फोर्ट्स यानी किले बनाते थे और पैलेसेस बनाते थे, यानी महल बनाया करते। For their protections and showed their devotion towards God by building temples and mosque etcetera. क्या करते थे वो, किले और पैलेसेस बनाते थे, किस लिए? प्रोटेक्शन के लिए। और वो ये शो करते थे कि उनका गॉड के प्रति बहुत फेथ है, बहुत विश्वास है, उसके लिए वो टेम्पल और मोज़ेक बनवाया करते थे। मोन्यूमेंट्स जो है वो तीन मेन ग्रुप्स में डिवाइड है, monuments during early, early medieval, और क्या है monuments during Sultan period and monuments during the Mughal period. इन तीनों के टाइम पीरियड में कौन कौन से जो है मोन्यूमेंट्स हुआ करते थे, इसके बारे में इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट आता है monuments during early medieval period, मतलब मेडिवल से पहले नॉर्दर्न इंडिया में नागड़ा स्टाइल ऑफ टेम्पल जो है वो बहुत पॉपुलर थे। द चैंडल्स बिल्ट मैनी, देखो इस टाइप्स के टेम्पल जो है वो बने हुए थे, बहुत सारे टेम्पल्स बनवाए थे उन्होंने, जिसमें से क्या है, एक तो है खजुराहो, जिस इंक्लूडिंग द, इसमें क्या है प्र, प्रस्तावना, जिसमें से एक ये वाला है परसवंथा टेम्पल बताया गया है जिसमें, ठीक है, द विश्वनाथ टेम्पल है, ये दिखा भी रखा है विश्वनाथ टेम्पल, एंड ये बता रखा है कंडारिया महादेव टेम्पल है। इन टेम्पल में से थे ये कुछ जो फेमस टेम्पल थे। उड़ीसा वाला है जो, जिसको मुक्तेश्वरा टेम्पल के नाम से आज के टाइम में बोला जाता है, एंड लिंगराजा टेम्पल है जो कहाँ पर है, भुवनेश्वर में है, ठीक है। और जो जगन्नाथ टेम्पल है पुरी में, at the sun temple at Konark, Konark में सन टेम्पल है, are also very popular temple, ये बहुत ही पॉपुलर टेम्पल है, that's are sun sun temple and ये जगन्नाथ टेम्पल जो कि पुरी में है, ठीक है। ये तो थे हमारे नॉर्दर्न इंडिया में। बात करते हैं साउथ इंडिया की, जिसमें क्या है पालवाज उस टाइम जब थे, पांडेज थे एंड चोल्स, इन्होंने क्या किए थे, बहुत सारे बड़े बड़े फेमस मंदिर बनवाए थे। पालवा किंग जो थे उन्होंने कैलाशनाथ टेम्पल बनवाया था एट Kanchi and Shore temple at the Mahabalipuram. Mahabalipuram में कौन सा शोर टेंपल बनवाया था? That's are showing here. तो इसके बाद में जो चोल किंग आए थे, ये किसने बनवाए थे? पालवा ने। और अब चोल किंग्स की हम बात करते हैं, उन्होंने भी लार्ज नंबर ऑफ टेम्पल्स बनवाए थे, जिसमें से है पहला है बरी बृहदेश्वरा मंदिर है, ठीक है। ये क्या है? मोस्ट फेमस टेंपल है उस पीरियड का, और इसको क्या, क्या कहा जाता है? राजेंद्रा, राजेंद्रेश्वरा टेंपल कहा जाता है, जो कि गॉड शिवा से रिलेटेड है। और ये जो रा-, ये जो राजेंद्र राजेश्वरा जो नाम है ना, ये उस टाइम जो चोल किंग था उसका नाम भी राजदेव था, ठीक है। रिलेटेड था रा-, किंग के नाम से भी और इनके गॉड के नाम से भी, ठीक है। और मोन्यू, अब बात आती है सुल्तान पीरियड के टाइम पे किस तरह के मोन्यूमेंट्स थे। The establishment of Delhi Sultan in the thirteen century, thirteen century में, अ, सुल-, the establishment of Delhi Sultan in the thirteen century, thirteen century में जब दिल्ली सुल्तान की एस्टेब्लिशमेंट हुई थी तो उन्होंने नया फेज इंक्लूड कर दिया था आर्किटेक्चर इन इंडिया। आर्किटेक्चर मतलब क्या होता है? जो हमारे बिल्डिंग्स बनाते हैं उनको आर्किटेक्चर कहा जाता है। इंडिया में जो आर्किटेक्चर चलता सा, चलता था उसमें एक न्यू फेज इन्होंने इंक्लूड किया। क्या था कि कुछ इंडियन स्टाइल इन्होंने अडोप्ट किया था और एक नया आर्किटेक्चर इंट्रोड्यूस करा, उसमें आर्किटेक्चर सिस्टम था जिसको क्या कहा था, क्या कहा जाता था? Indo Islamic style of architecture. इसमें क्या था? Mosque, forts, towers and palaces construct करवाए जाते थे न्यू स्टाइल्स में। ये जो फर्स्ट मोज़ेक बनवाई थी इन्होंने वो थी Qutb uddin Aibak was the Quwwat ul Islam mosque near the Qutub Minar in Delhi, ठीक है। कुतुब मीनार के पास इन्होंने ये वाली मोज़ेक वहां पे बनवाई थी। ये देखो, ये दिख रहा है क्वैस उल इस्लाम, ठीक है। ही ऑल्सो बिल्ड अढ़ाई दिन का, अ, झोंपड़ा, ये ढाई दिन का झोंपड़ा ये फेमस है, ठीक है। मोज़ेक है ये अजमेर में, ये अब भी है, ढाई दिन का झोंपड़ा कहा जाता है इसको। इस बिल्डिंग में क्या था, आर्क्स और डोम्स यूज किए थे। और ये जो स्टाइल था डेकोरेशन का वो यूज करते थे arcs in the geometric and floral verses. क्या कैसे ये था, फ्लोरल डिज़ाइन था, मतलब ये डिज़ाइन जो है वो उसको डेकोरेट करने में यूज करते थे या फिर ज्योमेट्रिक स्टाइल में। Verses from the holy Muslim book या फिर कुरान की, अ, उसकी बात करें, were also engraved on some of them. इनमें से कुछ जो है वो डिजाइन्स डेकोरेट करते थे इन सबको बनाने के लिए। Qutb uddin Aibak started the construction of the Qutub Minar. क्या है था फिर इन्होंने क्या किया, कुतुब मीनार को बनाना शुरू कर दिया। बट इन्होंने स्टार्ट कुतुब मीनार को बनाना शुरू किसने किया था, कुतुब उद्दीन ऐबक ने। बट क्या थे वो एक्सपायर हो गए थे, मतलब उनकी डेथ हो गई थी इसके कंप्लीट होने से पहले ही।
And it was later completed by इसको बाद में किसने कंप्लीट किया था? इल्तुतमिश ने कंप्लीट किया था इसको। कुतुब मीनार जो है एक एक्सीलेंट एग्जांपल है इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर का। ये क्या है? 72.5 मीटर तो ये लंबा है एंड इसमें कितने 378 स्टेप्स है, इसमें सीढ़ियाँ लगी हुई है और ये मेनली बनाया गया था सैंड रेड कलर के सैंड स्टोन से along with the white marble और वाइट मार्बल को इसके साथ में मिला के। और इसको डेकोरेट किया गया था कालीग्राफिक इंस्क्रिप्शंस और कार्विंग्स से और इसका नाम पड़ा था बाद में एक फ़ेमस किस्ती सेंट थे, ठीक है? जिनका नाम शेख कुतुब उद्दीन बख्तियार काकी, ठीक है? इसके नाम पर फिर क्या है? कुतुब मीनार रखा गया था। क्या है? जो अलाउद्दीन खल खलजी जो थे, उन्होंने क्या किया? एक अलाई दरवाज़ा भी बनवाया था कुतुब मीनार के पास में और इन्होंने एक, और उसको भी इन्होंने क्या किया था? रेड कलर के सैंडस्टोन से इन्होंने बनाया था। ठीक।